Hello my dear friends, welcome in super coaching classes. तो आज मैं आप लोगों को पेज फिर से इंग्लिश स्पोकन्स का क्लासेस प्रोवाइड्स करने जा रहा हूँ। तो आज के क्लासेस में हम लोग दो वर्ड्स पढ़ेंगे और दो वर्ड्स पे हम लोग क्या करेंगे माय डियर, सेंटेंस बनाना स्टार्ट करेंगे। क्योंकि इंग्लिश एक ऐसी चीज़ है मेरे प्यारे, आप लोग मैं बार बार बताता हूँ कि सर इंग्लिश ना तो हमें पढ़ने से आएगी ना ही हमें लिखने से आएगी, क्योंकि इंग्लिश एक लैंग्वेज है, it's a language all my dear, it's a professional and international language. तो इसलिए ये हमें पढ़ने और लिखने से नहीं आएगी, ये हमें क्या करने से प्रैक्टिस और बोलने से आएगी। इसलिए आप लोगों को एक एक वर्ड से हर एक चीज़ें मैं आपके बीच प्रोवाइड्स कर रहा हूँ, ताकि आप लोग हर एक प्रकार के सेंटेंस की जानकारी रखें कि हम कहाँ पर किस तरीके का सेंटेंस हम यूज करेंगे। अगर इन सब सारी चीज़ों के बारे में आपको जानकारी होगी, सच में आपको इंग्लिश बोलना क्या हो जाएगा, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो चलिए आज हम लोग क्या वर्ड सीखने वाले हैं, आज भी हम लोग दो वर्ड्स पे बातें करेंगे। सबसे पहला वर्ड्स पे बात करेंगे मेरे प्यारे, पहला जो वर्ड है वह है हेयर और दूसरा वर्ड जो है मेरे प्यारे देयर. आज हम लोग बात करेंगे हेयर एंड देयर पर। किस पर? आज हम लोग इंग्लिश सीखेंगे हेयर एंड देयर पर, ठीक है ना। तो अब आप देख करके कंफ्यूज हो गए होंगे सर कि हेयर और देयर पर हम किस प्रकार का सेंटेंस बनाएंगे और इसका प्रयोग हम कहाँ करते हैं। आपको बहुत ज़्यादा इधर उधर घुमाने की बात नहीं है कि याद रखिएगा मेरे प्यारे, सबसे पहले आइए हम लोग आइडेंटिफिकेशन जान लेते हैं हेयर का। इसका होगा मेरे प्यारे, जैसे हमने कोई चीज़ कहा, आप डायरेक्टली कह सकते हैं सर कि यह लीजिए। अगर सेंटेंस में यह लीजिए या तो यह लो, यह लो, यानी किसी को कोई भी चीज़ दे रहे हो, कहते भाई यह लो, यह लीजिए, ठीक है ना। अगर कोई भी चीज़ किसी को दे रहे हो तो वहाँ पर हम किसका प्रयोग करेंगे, हेयर का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना। डायरेक्टली आप कह सकते हैं। और देयर का कहाँ करेंगे मेरे प्यारे, तो आपको पता है देयर की मीनिंग होती है वहाँ, लेकिन याद रखिएगा कि वह सेंटेंस आएगा जिसमें वहाँ का नाम ही नहीं रहेगा, जिसमें वहाँ वर्ड मिलेगा ही हमको नहीं, तो वहाँ पर हम करेंगे। लेकिन हमें याद रखिएगा कि हम जहाँ पर ऐसा सेंटेंस देख रहे हैं जहाँ पर हमारा किसी सब्जेक्ट का पता ही नहीं चल रहा, हाँ इसमें सब्जेक्ट हमारा है क्या, ऐसा सेंटेंस जिसमें हम सब्जेक्ट को ढूंढ रहे हैं बट सब्जेक्ट हमें मिल नहीं रहा, हम बताइए क्या करेंगे, कैसे करेंगे। क्योंकि हम किसी भी सेंटेंस को फ्रेम करने से पहले हम सब्जेक्ट की इंग्लिश लिखते हैं, अगर वही हमारा सेंटेंस में ना हो हम क्या करेंगे वहाँ पर। तो वहाँ पर भाई डियर्स कुछ भी नहीं करना है, डायरेक्टली आपको देयर का यूज कर देना है, ठीक है ना। आज समझ में डायरेक्टली आपको देयर का यूज़ कर देना माय डियर्स, और वहाँ पर आपको कुछ बहुत ज़्यादा चीज़ों की या बहुत ज़्यादा मेहनत करने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। आइए सबसे पहले हम लोग किस पे देखते हैं मेरे प्यारे, हेयर पर देखते हैं। किस पे देखते हैं, हेयर पर। तो हेयर पर किस प्रकार का सेंटेंसेस बनेगा कि सबसे पहले पॉइंट हम लोग पढ़ेंगे माय डियर्स हेयर का। क्या पढ़ेंगे, हेयर का। उसके बाद हम लोग अध्ययन करेंगे देयर पर कि हेयर पर किस प्रकार का सेंटेंसेस बनेगा, ठीक है ना। यानी जब इस पर सेंटेंसेस बनाना स्टार्ट करेंगे तो क्या होगा, क्या होगा माय डियर्स, तो यहाँ पर आप डायरेक्टली क्या कर दीजिएगा कि आप यहाँ पर लिख दीजिएगा हेयर, सबसे फर्स्ट हेयर लगा दीजिएगा। हेयर के बाद अगर आपका सब्जेक्ट आ रहा है तो सब्जेक्ट लगाइएगा, अदरवाइज आपका क्या हो जाएगा कि आपका हेल्पिंग वर्ब प्लस आपका मेन वर्ब प्लस आपका ऑब्जेक्ट एंड अदर वर्ड्स यहाँ पर क्या कर दीजिएगा, लिख दीजिएगा। तो जहाँ पर हेयर की मीनिंग क्या दे रही है मेरे प्यारे, यह लीजिए या तो यह लो। कैसे एग्जाम्पल बनेगा, कहाँ पर यूज़ करोगे, एक दो एग्जाम्पल के बाद आप तुरंत आइडेंटिफाई कर जाएंगे, पहचान जाएंगे कि हाँ सर इसका प्रयोग हम कहाँ और कैसे करेंगे। जैसे मैंने एक एग्जाम्पल आपके बीच बोला, जैसे एक एग्जाम्पल मैंने उठाया भाई कि क्या उठा लिया मेरे प्यारे कि यह लीजिए आपका पत्र, यह लीजिए आपका पत्र, यह लीजिए आपका पत्र। जैसे हमने पहला सेंटेंसेस बोला, अब इसमें सब्जेक्ट है ही नहीं, या तो आप कह सकते हो सब्जेक्ट यही है, ठीक है ना। अब यह लीजिए आपका पत्र, यहाँ पर तो हम क्या करेंगे, कैसे करेंगे माय डियर्स, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो ये आपका है मेरे प्यारे, ये किसका रोल निभा रहा है, यह डायरेक्टली आपका ऑब्जेक्ट का रोल निभा रहा है। तो यानी इसका स्ट्रक्चर आप दूसरा भी बना सकते हैं कि सबसे पहले हम हेयर का यूज करेंगे, प्लस इसके बाद ऑब्जेक्ट का यूज करेंगे, इसके बाद ऑब्जेक्ट का, इसके बाद आपका जो आपका मेन वर्ब आ रहा है तो लगाइएगा, अदरवाइज आपका नाउन एंड एडजेक्टिव का क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो इस पर भी आप अच्छा खासा सेंटेंस क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो स्ट्रक्चर इसके रिलेटेड कंप्लीट होगा, क्योंकि इसमें देखो कोई वर्ब है ही नहीं, कोई वर्ब है ही नहीं, तो हम कहाँ से हम इसमें मेन वर्ब का यूज करेंगे, ठीक है ना। जहाँ पर हमारा वर्ब आएगा, जैसे लो, यह लो यह जा रहा है, यह लो यह जा रहा है, ऐसी बातें जहाँ पर आ जाएगा तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, डायरेक्टली सब्जेक्ट वर्ब, नहीं तो अदरवाइज हमारा हमेशा यही रूल क्या होगा, यूज होता है, ठीक है ना। जैसे मैंने कहा कि यह लीजिए आपका पत्र, इसका क्या हो जाएगा मेरे प्यारे, हम कह सकते हैं कि हेयर, हेयर इज, क्या लगा देंगे, here is a, here is a letter you, here is a letter, here is a letter for you, आपके लिए कह रहा है ना, here is a letter for you, here is a letter for you, यह लीजिए आपका पत्र। देखो कितना आसान बना, देखिए यह लीजिए आपका पत्र, here is a letter for you, ठीक है। इसी तरीके से जैसे मैंने मान लेते हैं कि यहाँ पर आइए, यहाँ पर हम दूसरा सेंटेंस इसके रिलेटेड हम क्या कर दे रहे हैं, बोल दे रहे हैं। जिससे मैंने कहा यह लो अध्यापक जी आ गए, यह लो अध्यापक जी आ गए। अब इसमें देखो वर्ब तो आया हुआ है ना, इसमें वर्ब आया हुआ कि नहीं आया हुआ मेरे प्यारे, मैंने बताया कि अगर हेल्पिंग नहीं आता है तो डायरेक्टली हम मेन वर्ब का क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो हमने कहा कि यह लो, यह लो की मीनिंग आप धड़ाक से तुरंत आप यूज कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, हेयर, क्या हो जाएगा मेरे प्यारे, एयर। कौन आ गए, हेयर कम्स, क्या हो जाएगा, हेयर कम्स। कौन आ गए, सिंगुलर है तो क्या हो जाएगा, here comes.
यह लो आ गए और कौन आ गए मेरे प्यारे, तो आप डायरेक्टली लगा सकते कौन आ गए, टीचर। कौन आ गए, the teacher. Here comes the teacher. लो यह टीचर आ गए, यह अध्यापक जी आ गए हैं, ठीक है ना। देखो कितना आसान और कितना शानदार आपका सेंटेंस बना। इसी तरीके से माय डियर आप बहुत सारे सेंटेंस को क्या कर सकते हैं, फ्रेम कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा यह लो अपनी घड़ी, तो हम क्या कर सकते हैं, here is a your watch, here is a your watch, यह लो अपनी घड़ी। इसी के साथ साथ मैंने कहा कि राम यहीं पर, यह लो, या तो हम क्या कर सकते हैं कि राम यहीं पर है, या तो हम डायरेक्टली बहुत सारे सेंटेंस में हमने क्या कर सकते हैं कि यह लो तुम्हारा पेन, यह लो तुम्हारी मोबाइल, यह लो उसकी घड़ी। तो ऐसे ही हम बहुत सारे सेंटेंस को बना सकते हैं, ठीक है ना। जैसे मैंने बोला कि यह लो, यह लो वो पढ़ाने लगा, ठीक है ना, यह लीजिए तुम्हारी चाय, ठीक है। तो ऐसे हम बहुत सारे सेंटेंस इस पर हम क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। तो इसलिए हमने दो सेंटेंस आपको बोला और आपको अनेक प्रकार के सेंटेंस को क्या करना, फ्रेम करना है और इस पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। कोई भी चीज़ उठा लो, आपके पास जितना वस्तु है ना, सब वस्तु में ही डायरेक्ट उठा लो। वर्ब आपका आपको नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, लेकिन वस्तु तो रखने आ रहा है। जैसे मैंने कहा यह लीजिए आपका पत, यह लीजिए आपकी मोबाइल, यह लीजिए आपकी घड़ी, यह लीजिए आपकी चेयर, यह लीजिए आपकी आ, क्या नाम है, कोई भी चीज़, चेयर, कुर्सी, टेबल, जो भी आपके पास हो, बहुत सारी वस्तु, सब वस्तु को लगा लीजिए। और now you have to start your practice. आप अपने प्रैक्टिस को स्टार्ट कर दीजिए। Definitely when you start your practice, definitely all my dear now you can improve your English. आप अपने इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकते हैं, लेकिन आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बस इसमें दो राय नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, ठीक। आइए दूसरे पे चलते हैं। दूसरा हमारा क्या है, देयर. दूसरा हमारा क्या है कि देयर. अब देखो देयर का प्रयोग हम कब करेंगे, हमने कहा कि हम वह सेंटेंस बोलेंगे जहाँ पर कोई चीज़ है ही नहीं। जैसे तो हम इसका जब स्ट्रक्चर्स बनाएंगे मेरे प्यारे, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, देयर लगा देंगे। क्या लगा देंगे, देयर लगा देंगे। उसके बाद वही ऑब्जेक्ट, उसके बाद वही आपका क्या रहेगा कि हमने कहा देयर के बाद आप लगा दीजिएगा हेल्पिंग वर्ब। अगर आपका मेन वर्ब आ रहा है तो लगा दीजिए, अदरवाइज आपका क्या हो जाएगा ए और एन। इसके बाद आप लगा दीजिएगा नाउन एंड एडजेक्टिव। देखो कंप्लीट होगा कि नहीं आपका स्ट्रक्चर, ये भी आपका स्ट्रक्चर देयर का भी कंप्लीट हो गया। अब देयर का कंप्लीट हो गया तो इसमें क्या होगा, इसमें बहुत सारी चीज़ें करना भाई नहीं करना। जैसे एक ही एग्जाम्पल के सहारे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हम किस प्रकार का सेंटेंस बना सकते हैं। एक ही एग्जाम्पल से आप बता सकते हैं सर कि आप किस प्रकार का सेंटेंसेस को क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। जैसे मैंने बोला कि मेज पर पुस्तकें हैं, मेज पर पुस्तकें हैं। अब इसमें देखो मेज पर पुस्तकें हैं तो इसमें देखो किसी प्रकार का हमारा सब्जेक्ट दिख रहा है। जैसे हमने बोला कि बाग में चोर है, बाग में चोर है, इसमें किसी प्रकार का हमारा सब्जेक्ट दिख रहा है, सब ऑब्जेक्ट से ही स्टार्ट हो जा रहा है। ऐसा ऐसा सेंटेंस जिसमें हमारा सब्जेक्ट हमें कंफर्म ना हो कहाँ इसमें सब्जेक्ट कहाँ है, तो वहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली आप देयर का यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। जैसे मैंने कहा मेज़ पर पुस्तकें, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि देयर आर, है लिखा गया ना, तो there are books, there are books, पुस्तकें हैं कहाँ मेरे प्यारे, कि मेज पर क्या लगा देंगे, there are books on the table, there are books on the table, मेज पर पुस्तकें हैं, ठीक। ऐसे ही आप क्या कर सकते कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पर देखो दूसरा सेंटेंस हमने बोला बेटा, दूसरा सेंटेंस हमने बोला कि बाग में चार औरतें थी, बाग में चार औरतें थी, बाग में चार औरतें थी, क्या हो जाएगा माय डियर्स, बाग में यानी हो जाएगा देयर वाज, था आ रहा ना, तो हम क्या कर सकते हैं, लगा देंगे देयर वाज, क्या लगा देंगे भाई, देयर वाज। क्या थे मेरे प्यारे, फोर वुमेन, क्या थे, फोर वुमेन, कहाँ थे मेरे प्यारे, बाग में, तो इन द गार्डन, क्या हो जाएगा, इन द गार्डन. समझ में आ गया ना। There was four women in the garden, बाग में चार औरतें थीं। ऐसे ही सेंटेंसेस में आपको क्या यूज करना है, देयर का यूज करना है, ठीक है ना। तो हमारा यहीं तक हमारा सेंटेंस था। मैंने आपको दो सेंटेंसेस आपको हेयर पे बताया और दो सेंटेंस आपको देयर पे बताया, बट आपको दो पर ही नहीं रुकना माय डियर, आपको बहुत सारे सेंटेंस को क्या करना, फ्रेम कर देना है। जैसे मैंने बताया आप बहुत, जैसे मैंने बोला कि यह लो आपका मार्कर, यह लो आपका बोर्ड, ठीक है ना, यह लो आपकी लाइट, यह लो आपकी मोबाइल, यह लो आपका घर, ठीक है ना, यह लो आपका घर आ गया, इसमें वर्ब आ गया तो इसमें ये चीज़ें यूज कर देंगे। तो ऐसे हम बहुत सारे सेंटेंस का फ्रेम करेंगे। अगर कोई समस्या आ रही है तो आपको डरना नहीं है, बस हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, तो शायद वह भी समस्याएं आपको दूर करने का प्रयास मैं ज़रूर करूँगा, ठीक है ना। तो गाइस इतना काफ़ी है, अगले पार्ट में मैं फिर से मिलूंगा। आज के लिए धन्यवाद।